शादी पढ़ गई है लेकिन अब शादी में फिजूल खर्ची पर जल्द ही कानूनी डंडा चल सकता है कॉंग्रेस की सांसत रंजिता रंजन ने इस सिलसले में प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया है आपको बता दे रंजिता रंजन बिहार के बाहुबली नेता पपू यादव की पतनी है रंजन ने उमीद जदाई कि उनके विधेक पर सियासत नहीं होगी और सभी पार्टियां इसका समर्थन करेंगी उनके मुदाबिक कई सांसत खुद भी महंगी शादियों पर लगाम लगाना चाहते हैं विधेक के जरिये शादी को शान और शोकत के दिखावे का ज परकार को सलाम करेंगी मैरिज बिल जुलाई 2016 में पेश किया गया था विधेक के मुताबिक अगर कोई शक्स शादी में 5 लाक रुपे से जादा खर्च करता है तो उससे 10 फिसदी जुर्माना वसूला जाएगा जुर्माने की रकम एक ऐसे कोश में जाएगी जिससे गरीब लड़कियों की शादी में आर्थिक मदद पहुचाई जाएगी अगर ये बिल पास हो जाता है तो ऐसी शादियों पर रोक लगने की उमीद की जा सकती है NMF News की रिपोर्ट